अयोध्या जब दिव्य भविराम मंदिर का जब संपून स्वरूप राम भक्त देखेंगे तो वो पल एतिहासिक होगा। वो अयोध्या जिसके कंड़ कर में प्रभुश्री राम बसते हैं। वो धर्म नगरी जो हनुमान के अराद की है। अयोध्या में स्री राम मंदिर निर्मार का कार्य तेजी से चल रहा है। वीडियो में देख सकते हैं कि कैसे मंदिर निर्मार के लिए पिलडर को तेजी से तयार किया जा रहा है। कोशिश हो रही कि दिसंबर 2023 के पहले ही मंदिर के ग्राउन फ्लोर का निर्मार कार पूरा कर लिया जाए राम लला के गुण मंडप और रंग मंडप के दिवार निर्मार कार लगभग पूरे हो रहे हैं राम मंदिर की फर्स में लगने वाले संगमर्गमर के पत्थर भी तयार हैं जिने मंदिर की छट पर लगाया जाएगा पिलर निर्मार के बाद भवि मंदिर की छट का निर्मार कारिश शुरू किया जाएगा वहीं ट्रस्ट का दावाई की जनवरी 2024 तक राम मंदिर का प्रथम तल बनकर तयार हो जाएगा जिसमें भगवान को उनके गर्ब गहे में अस्थापित किया जाएगा स्री राम जन भूमी तीर्थ छेर्थ ट्रस्ट के सदस डॉक्टर अनिल मिस्र के मुताबिक मंदिर के पिलर को पिंक सैंड इस्टोन से तयार किया गया है जो अब खड़ा किया जा रहा है आने वाले दिनों में पूरे मंदिर के फर्स पर खड़े दिखाई देंगे इसके साथ ही मंदिर के ग्राउंड फ्लोर में 161 पिलर लगाने हैं जो बेहत खुबसूरत डिजाइन के हैं वहीं गर्भगय में लगने वाले पिलर संगमरमर के हैं जिनकी खुबसूरती देखते ही बनती है गर्भगय अश्टकोंड ये है इसलिए इसमें 8 संगमरमर के पिलर लगेंगे मंदिर में लगने वाले साड़े चार लाग घन फुट पत्थर खुबसूरे डिजाइन में तरासे जा रहे हैं जिनमें अस्ति फीसदी तयार हैं बाकी निर्मार के साथ तयार होते रहेंगे परकोटा में बनने वाले प्रिकर्मा की चोड़ाई 14 फुट और लंबाई 800 मिटर है परकोटा का निर्मार दिसंबर में शुरू हो जाएगा रिटेन वाल का निर्मार पूरा हो चुका है इसके साथ ही बड़ी संख्य में श्रधालू दर्सन पूजन के लिए देश विदेश से अयोध्या आएंगे इसको ध्यान में रक्तेवशी राम की सुरक्षा का खाका इस तरह तयार किया जा रहा है कि कोई चूक न रह जाए अयोध्या में सर्यू किनारे भब राम मंदिर कुछ इस तरह से नजर आएगा जनवरी 2024 में मकर संक्रांति को भगवान राम लला को गर्व ग्रह में बिराजमान करवा कर दर्शन सुरू करने की योजना बनाई गई है राम लला के मंदिर में कोमलता जलकेगी पर वो श्री राम के दर्शन के लिए भक्त बहुत उत्सुक है मंदिर का निर्मार होते ही बड़ी संक्या में भक्त श्री राम के दर्शन के लिए पहुँचेंगे जिसको लेकर खास तयारियां भी की जा रही है